दादरी से हैं सुरेज जी स्वागत है आपका हान जी सर नमस्कार जी अदे बात करवाएंगे produz जी बात हुरी है सुरेज जी आपका स्वागत है अजी सर डेक्व मेनले यंटार billion ला आँ साब अच्छा अच्छा लेट्टीनेंट siete अंद्ध कर्नल साब आजे, आजे, मैं यह कह रहा हूं, मेरे तेरे प्रेजिमे बड़ी फ्रोष, अच्छे ने लेता रहा हूं, ने पूरन खालेते हैं, और कही चुरन आपे, चुरन यह रेता रहा हूं, कही ऐसार नहीं है, जिखना ही ज़ता हो गई हूँ. हाँ, देखिए, फोजी भाई, यही मसला है, कि यह चुरन वगएरा जो आते हैं, यह आतों को चिकना ही खतम कर देते हैं, यही बास सच है, तो बहुत सारे नस्के हैं इसके लिए, लेकिन यह चुरन बनाने वाले लोग, बगएर छोटी हर, हरड, यह हरड काबली, यह तीनों एकी चीज़ है, इसके मिलाए चुरन नहीं बनाते हैं, और इसको प्रियोक करने का तरीका यह हरड को, यह हरड काबली को, इसको तेल में भूनना होता है, तेल यह तो बदाम का हो, यह अरंडी का हो, इसमें अगर हम भून लें, तो फिर यह सही काम करता है, नहीं तो यह हम हमारी आतों की चिकनाई निकाल देता है, और फिर फुजलात जो लेटीन है, हमारी आतों से चिपक के चलना लगती है, एक तो यह बात समझानी जरूरी थी, दुनिया में लोग आते हैं, अख़बारों में टीवी पर, यूट्यूब पर, फेस्बूक पर, वो कहते हैं, ति में भून लें, और फिर इसको खाएं, ताकि आपको नुकसान न दे, तिलपड़ा बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन बगएर इसमें भूने, यह नुकसान दे चीज़े, शुरू में फायदा करती है, बाद में आतों की चर्बी निकाल देती है, चिकनाई जो एक लेमिन सो सो ग्राम लेके पाउडर बनाके रख लें, और एक चुटकी नमक जैतुन, दो गिलास पानी मिलाके, यह आप, रोजाना कम असकम एक बार लिया करें, चाज़ जादे दो बार, खाने से पहले लेना बहतर है, और एक और घरे लो इलाज है के, बदाम का अच्छा तेल, अ आजकल भरोसा नहीं, और दो तीन चमच, दूद में मिलाके पी लिया करें, दिन में एक बार या दो बार, बदाम का तेल, और यह बहुत अच्छा नुसका है, धीरे धीरे आपकी लामिनेशन वापस आनी मुम्किन है, बेल पत्थर खाया करें, खूब, बेल पत्थर खाये यह सब पेट के लिए पायदेबन चीज़े हैं.